तो जिस तरह से आपको पता है हमारे पास react js की लेक्चर सीरीज चल रही है और इसके अंदर हम hooks का टॉपिक कवर कर रहे हैं। तो भाई देखो प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर हमने एक हुक की बात की थी जिसका नाम था यूज स्टेट, ठीक है। तो उसके अंदर जितनी भी चीज़ें थी वो मैंने यहाँ पे कवर करवा ली हैं। देखो अब हम आ रहे हैं अपने सेकंड हुक फंक्शन के ऊपर जिसका नाम है useEffect. बहुत ही यूज होने वाला एक हुक फंक्शन है हमारी react ऐप के अंदर, ठीक है। तो ये हमारा पार्ट नंबर 39 होगा। तो मैं हूं आपका सर मोहम्मद आदिल और अब हम अपना लेक्चर स्टार्ट करते हैं। तो भाई यहाँ पे देखो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं कि useEffect का ये जो नाम रखा गया है, ठीक है, ये नाम इसका useEffect क्यों रखा गया है, और फिर ये डिस्कस करेंगे कि ये फंक्शन, ये हुक फंक्शन क्या काम करता है, और फिर इसका प्रैक्टिकल भी देखेंगे, ठीक है। तो आगे चलते हैं। अब यहाँ पे देखो many developers were confused by the name of this hook useEffect। मतलब बहुत सारे जो डेवलपर्स हैं वो कंफ्यूज हैं कि भाई इसका जो नाम है वो कैसा नाम है, मतलब इसका नाम क्या है, useEffect. तो डेवलपर्स कंफ्यूज हैं कि भाई इसका नाम ये useEffect क्यों रखा गया है। भाई पहले तो समझो इस नाम का मतलब क्या है। यहाँ पे देखो second point, what exactly is an effect, मतलब इफेक्ट क्या है इस टर्म के अंदर, useEffect के अंदर। तो यहाँ पे देखो the word effect refers to a functional programming term called a side effect. मतलब देखो यहाँ पे कह रहा है ये जो वर्ड है ना इफेक्ट, ये हमारी फंक्शनल प्रोग्रामिंग की एक टर्म से लिया गया है जिसको हम कहते हैं साइड इफेक्ट। मतलब यहाँ पे जो ये useEffect है ना हमारे हुक फंक्शन के अंदर, ये जो नाम है useEffect, इसके अंदर जो इफेक्ट है, इफेक्ट का मतलब क्या है, साइड इफेक्ट। अब साइड इफेक्ट्स क्या होते हैं यहाँ पे देखो, some example of side effects, मतलब यहाँ पे साइड इफेक्ट्स की आपको कुछ एग्जाम्पल्स बता रहा है। भाई देखो साइड इफेक्ट्स क्या हैं, कुछ ऑपरेशंस हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखो कुछ एग्जाम्पल्स आपको दी हुई हैं, जिस तरह से फेचिंग डेटा फ्रॉम एपीआई, मतलब भाई देखो अगर आप किसी एपीआई से, किसी वेब एपीआई से आप डेटा फेच कर रहे हो या कहीं डेटाबेस वगैरह से डेटा फेच कर रहे हो, तो ये जो ऑपरेशन है, ये जो प्रोसेस है, इसको हम प्रोग्रामिंग की टर्म में क्या कहते हैं, साइड इफेक्ट्स, ठीक है। तो ये fetching data from API side effects की क्या हो गई, एक एग्जाम्पल हो गई। फिर देखो दूसरी एग्जाम्पल क्या है, डायरेक्टली अपडेटिंग the Dom. मतलब भाई देखो आपको पता है react के अंदर हम अपने डॉम को डायरेक्टली अपडेट नहीं करते, क्योंकि react के अंदर एक वर्चुअल डॉम का कॉन्सेप्ट होता है, हम वर्चुअल डॉम के थ्रू सारा काम करवाते हैं। लेकिन यहाँ पे कह रहा है कि भाई अगर आपको डायरेक्टली डॉम को अपडेट करना है या एक्सेस करना है, तो जब आप ये ऑपरेशन परफॉर्म करोगे इसको भी साइड इफेक्ट्स कहा जाता है। और फिर देखो टाइमर्स, भाई देखो आपको पता है ना हम अक्सर अपनी वेबसाइट्स के अंदर टाइमर्स चलाते हैं। अब वो क्लॉक टाइमर्स भी हो सकता है या फिर अक्सर ऐसे टाइमर्स भी चलाए जाते हैं वेब डेवलपर्स की तरफ से। फॉर एग्जाम्पल, जैसे ही आपका यूजर आपकी वेबसाइट के ऊपर आता है, जैसे आपकी वेबसाइट के लिंक को एक्सेस करता है, तो एक टाइमर स्टार्ट हो जाता है। और वो टाइमर बेसिकली किस लिए होता है कि भाई वो जो यूजर आया था वो कितने टाइम तक हमारी वेबसाइट पर मौजूद रहा, तो उसका टाइम वगैरह कैलकुलेट करने के लिए भी हम काम करते हैं। फिर इसी तरह अक्सर वेब डेवलपर्स को पता होगा कि जब आप लॉगिन करते हो तो आपका एक सेशन क्रिएट होता है, एक स्टेट मेंटेन होती है, तो उस स्टेट मेंटेनेंस के साथ साथ हम एक टाइमर भी चला देते हैं जो कि उस टाइम को कैप्चर करता है कि भाई ये जो हमारा यूजर लॉगिन हुआ था वो कितनी देर तक लॉगिन रहा और उसके बाद कब उसने लॉग आउट किया। तो इन चीजों के टाइम को कैप्चर करने के लिए हम टाइमर्स का यूज करते हैं। तो टाइमर्स का यूज भी बेसिकली क्या कहलाता है, एक साइड इफेक्ट कहलाता है। तो इसका मतलब यहाँ पे अब आप समझ जाओ कि साइड इफेक्ट्स के लिए हम यूज करेंगे ये वाला हुक फंक्शन जिसका नाम है useEffect. ठीक है, फिर आगे आ जाओ। अब यहाँ पे देखो क्या कह रहा है, the useEffect hook allows you to perform side effects in your functional component. देखो वही बात आ गई कि useEffect को यूज करके आप साइड इफेक्ट्स को परफॉर्म करते हो। साइड इफेक्ट्स मैंने क्या बताया यहाँ पे देखो, ठीक है, ये देखो fetching data from API, directly updating the DOM, timers हो गए, सब्सक्रिप्शन वगैरह सेटअप के लिए हम साइड इफेक्ट्स के लिए useEffect hook function use करते हैं। तो यहाँ पे देखो, तो ये जो useEffect hook हम यूज करते हैं साइड इफेक्ट्स परफॉर्म करने के लिए, ये सारा काम हम कहाँ करते हैं, अपने फंक्शनल कंपोनेंट में। ठीक है, मतलब क्लास कंपोनेंट में नहीं, ये बात याद रखना, क्योंकि hooks हम कहाँ पे यूज करते हैं, फंक्शनल कंपोनेंट्स के अंदर। तो ये वाला हुक फंक्शन भी हम कहाँ यूज करेंगे, फंक्शनल कंपोनेंट में। फिर आ जाओ second point, sometimes we want to run some additional code after React has updated the DOM. मतलब भाई देखो यहाँ पे एक सिनेरियो समझा रहा है आपको कि अक्सर ना हमें कुछ एडिशनल कोड रन करने की जरूरत पड़ती है जब हमारा डॉम अपडेट हो जाता है उसके बाद। मतलब हमने कोई चीज अपडेट की अपनी वेबसाइट में, अपनी react ऐप में, तो जब अपडेट हो जाता है, जब रेंडर हो जाता है हमारे डॉम में, तो उसके बाद हमें कोई एडिशनल कोड एग्जीक्यूट करना पड़ता है, जैसे कि नेटवर्क रिक्वेस्ट। नेटवर्क रिक्वेस्ट मतलब वही एपीआई कॉल्स वाला जो काम होता है। फिर सेकंड मैनुअल डॉम म्यूटेशंस, मतलब वही बात कि अगर हमें डायरेक्टली डॉम को अपडेट करना है, डॉम से रिलेटेड जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं उनको यूज करके अगर डायरेक्टली डॉम को अपडेट करना है तो तब भी हम साइड इफेक्ट्स का यूज करते हैं। और फिर देखो logging and logging are most common examples of effects. Logging मतलब भाई फॉर एग्जांपल हमें कोई इंफॉर्मेशन कैप्चर करके किसी फाइल या किसी और जगह पे स्टोर रखना है, तो उसके लिए भी हम यहाँ पे ये useEffect वाला ये जो हुक फंक्शन है वो यूज करते हैं। तो मतलब इन ऑपरेशंस के लिए हम क्या कर सकते हैं, ये वाला useEffect फंक्शन यूज कर सकते हैं। फिर देखो next point, the render method itself shouldn't cause side effects, it would be too early. मतलब भाई यहाँ पे देखो क्या कह रहा है, भाई आपको पता है ना आपके क्लास कंपोनेंट में और फंक्शन कंपोनेंट में क्या होता है, एक रेंडर मेथड होता है। तो हम यहाँ पे फंक्शनल कंपोनेंट की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे कह रहा है कि भाई फंक्शन कंपोनेंट के अंदर जो रेंडर मेथड होता है ना वो बहुत ज्यादा जल्दी कॉल हो जाता है। मतलब भाई सपोज करो अभी तक हमारे एलिमेंट्स ब्राउजर पे रेंडर नहीं हुए, तो ब्राउजर पे रेंडर करवाने वाला काम कौन करता है, रेंडर मेथड।
तो इसका मतलब जब रेंडर मेथड एग्जीक्यूट हो जाएगा उसके बाद ही हम अपने साइड इफेक्ट्स को परफॉर्म करते हैं। तो यही वजह है हम अपने साइड इफेक्ट्स को रेंडर मेथड के अंदर नहीं लिख सकते, ये टू अर्ली हो जाता है। तो रेंडर मेथड के बाद, मतलब जब हमारा डॉम अपडेट हो जाए उसके बाद अगर हमें कोई साइड इफेक्ट्स परफॉर्म करने हैं, ऑपरेशंस परफॉर्म करने हैं, तो उसके लिए हम ये useEffect वाला हुक फंक्शन यूज करते हैं। फिर आ जाओ आगे, कॉमन साइड इफेक्ट्स। देखो जो अभी मैंने आपको बताया कौन कौन से साइड इफेक्ट्स हैं, जिस तरह से making a request to an API for data from a backend server. मतलब मेरे पास समझो कोई एपीआई बनी हुई है और वो कोई डेटा आपको सेंड करती है, और अगर मुझे उस एपीआई से रिक्वेस्ट करके गेट रिक्वेस्ट या कोई और रिक्वेस्ट करके मुझे एपीआई से डेटा फेच करवाना है तो वो काम कहलाता है साइड इफेक्ट। फिर आ जाओ second point, to interact with browser APIs, that is to use document और विंडो डायरेक्टली। भाई देखो आपको पता है ना कि जावास्क्रिप्ट में डॉक्यूमेंट का ऑब्जेक्ट होता है और विंडो का ऑब्जेक्ट होता है जो कि डॉम के लिए काम करते हैं। मतलब इन्हीं को क्या कहा जा रहा है, ब्राउजर एपीआईज कहा जा रहा है। और आपको पता है इन चीजों को जो react यूज करता है ना वो इनडायरेक्टली यूज करता है हमारे वर्चुअल डॉम की मदद से। लेकिन अगर आप इसको डायरेक्टली यूज करना चाह रहे हो, डायरेक्टली आप अपने डॉम को अपडेट करना चाह रहे हो इन ऑब्जेक्ट्स को यूज करके डॉक्यूमेंट और विंडो, तो वो भी आपके पास क्या कहलाता है, साइड इफेक्ट। फिर आ जाओ third point, using unpredictable timing functions like set time out और सेट इंटरवल। भाई देखो आपको पता है ना सेट टाइम आउट और सेट इंटरवल हम टाइमर्स के लिए यूज करते हैं, ठीक है। तो इन फंक्शंस को यूज करने वाला जो ऑपरेशन है वो भी साइड इफेक्ट कहलाता है, तो उसको भी हम कहाँ यूज करेंगे, अपने useEffect फंक्शन में। तो ये कुछ आपके पास एग्जाम्पल्स हैं किसकी, साइड इफेक्ट्स की। फिर आ जाओ आगे, अब देखो useEffect hook के बारे में बता रहा है। If you are familiar about the React life cycle methods of class component, you can compare useEffect hook as component did mount, component did update and component will unmount combined. अब भाई देखो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको गौर से समझना। भाई आपको पता है हम अपने प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर क्लास कंपोनेंट के अंदर हमने react लाइफ साइकिल मेथड्स पढ़े थे। React लाइफ साइकिल में किसे कह रहा हूं, जिसके अंदर आपको पता है माउंटिंग का फेज था, अपडेटिंग का फेज था और अनमाउंटिंग का फेज था, और इन तीनों लाइफ साइकिल फेजेस के अंदर अलग-अलग मेथड्स थे। तो देखो यहाँ पे कह रहा है ये जो useEffect वाला हुक है ना, इसको आप कंपेयर कर सकते हो अपने कंपोनेंट did mount वाले मेथड से, लाइफ साइकिल मेथड से, कंपोनेंट did update वाले लाइफ साइकिल मेथड से और कंपोनेंट will unmount वाले लाइफ साइकिल मेथड से। इसका मतलब यहाँ पे जो तीन फंक्शंस है ना, ये हम कहाँ पे यूज करते थे, ये हम क्लास कंपोनेंट में यूज करते थे। इसका मतलब इसको हम फंक्शनल कंपोनेंट में यूज नहीं कर सकते। मतलब ये जो तीन फंक्शन है, component did mount, component did update और कंपोनेंट will unmount, इनको हम फंक्शनल कंपोनेंट के अंदर यूज नहीं कर सकते। तो इनकी जगह हम फंक्शनल कंपोनेंट में क्या यूज करेंगे, useEffect. मतलब भाई देखो अगर आपको कंपोनेंट did mount use करना है, मतलब जो काम component did mount class component में करता था, अगर वही काम आपको फंक्शनल कंपोनेंट में करना है तो आप useEffect use करोगे।
और अगर आप कंपोनेंट did update वाला काम करना चाह रहे हो तो उसके लिए भी आप useEffect use करोगे अपने फंक्शनल कंपोनेंट में। और फिर सेम इसी तरह अगर आप कंपोनेंट will unmount use करना चाह रहे हो तो उसके लिए भी आप ये वाला सिंगल फंक्शन यूज करोगे। मतलब आप समझ लो कि useeffect hook इन तीनों फंक्शन का काम कर सकता है सिंगल हैंडेडली, क्योंकि यहाँ पे देखो क्या लिखा है, कंबाइंड। इसका मतलब देखो यहाँ पे कहने का मतलब पता है क्या है, कहने का मतलब ये है कि क्लास कंपोनेंट में आपको तीन फंक्शन लिखने पड़ रहे हैं, एक तो कंपोनेंट did mount, एक कंपोनेंट did update और एक कंपोनेंट will unmount. मतलब आप कुछ ऐसा काम करवाना चाह रहे हो जो कि जब हमारा कंपोनेंट माउंट हो तब भी वो काम हो, जब हमारा कंपोनेंट अपडेट हो तब भी वो काम हो, और जब हमारा कंपोनेंट अनमाउंट हो जाए तब भी वो काम हो। तो क्लास कंपोनेंट में मुझे तीन फंक्शन लिखने पड़ेंगे, लेकिन फंक्शनल कंपोनेंट में मुझे अकेला एक फंक्शन लिखना पड़ेगा जिसका नाम है useEffect. क्योंकि जब आप useEffect लिखते हो अपने फंक्शनल कंपोनेंट में, तो जब आपका कंपोनेंट माउंट होता है तब भी useEffect फंक्शन चलता है, और जब आपका कंपोनेंट अपडेट होता है तब भी useEffect फंक्शन चलता है, और जब आपका कंपोनेंट अनमाउंट होता है तब भी ये वाला useEffect फंक्शन चलता है। मतलब फंक्शनल कंपोनेंट में आपको तीन फंक्शन लिखने की जरूरत नहीं है, उन तीनों का काम आपके पास एक फंक्शन कर लेगा जिसका नाम है useEffect. ठीक है, फिर आगे आ जाओ। तो अब देखो यहाँ पे क्या कह रहा है, how to use useEffect hook, मतलब इस हुक फंक्शन को आप यूज किस तरह से करोगे। तो यहाँ पे देखो, first you have to import it from React, मतलब सबसे पहले आपने अपने इस useeffect hook को सबसे पहले इंपोर्ट करना है, कहां से, react से। किस तरह से इंपोर्ट करना है, यहाँ पे देखो, सबसे पहले आप अपने कंपोनेंट, फंक्शनल कंपोनेंट के टॉप पे क्या लिखोगे, इंपोर्ट, उसके बाद कर्ली ब्रैकेट में आप क्या लिखोगे, useEffect, और फिर फ्रॉम और फिर react. और देखो यहाँ पे मैं कर्ली ब्रैकेट में क्यों लिख रहा हूं, क्योंकि मैं इसको नेम्ड इंपोर्ट कर रहा हूं, क्योंकि जहां पे ये फंक्शन बना हुआ है वहां पे नेम्ड एक्सपोर्ट यूज हो रहा है। तो जब नेम्ड एक्सपोर्ट यूज हो रहा होता है तो हमें उसको इंपोर्ट भी उसके नाम से करना पड़ता है। ये कॉन्सेप्ट हम देख चुके हैं, हमने जब नेम्ड इंपोर्ट और एक्सपोर्ट डिफॉल्ट पढ़ा था, उसका लेक्चर हमारे इसी प्लेलिस्ट के अंदर मौजूद है। तो अगर किसी ने नहीं देखा कि ये इंपोर्ट और एक्सपोर्ट वाले का क्या कॉन्सेप्ट है तो आप उस वीडियो से देख सकते हो। ठीक है, तो जब भी इस फंक्शन को यूज करोगे ये वाली लाइन आपने लाजमी लिखनी है। फिर next, we have to place this useEffect hook inside the function component. मतलब भाई देखो, अब ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ये जो हुक है ना, हुक फंक्शन जिसका नाम क्या है, useEffect, इसको आपने अपने फंक्शन की बॉडी के अंदर लिखना है। मतलब आप इसको अपने फंक्शन कंपोनेंट की बॉडी से बाहर नहीं लिख सकते। जिस तरह ये इंपोर्ट वाली लाइन है ना, ये हम फंक्शन कंपोनेंट के बाहर लिखते हैं टॉप पे, लेकिन useEffect को आपने अपने फंक्शन कंपोनेंट के इनसाइड यूज करना है, अंदर यूज करना है। फिर देखो next point, when we place useEffect hook inside the function component, Then we have the access of props and state easily. भाई देखो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रहा है ये फोर्थ पॉइंट। देखो इसमें क्या कह रहा है, मतलब देखो यहाँ पे क्या कह रहा है कि जब हम useEffect फंक्शन को अपने फंक्शन कंपोनेंट के अंदर लिखते हैं तो इससे फायदा क्या होता है, इससे फायदा ये होता है कि ये हमारा जो useEffect फंक्शन है ना, ये हमारे प्रॉप्स को और स्टेट को इजीली एक्सेस कर सकता है। मतलब फंक्शन कंपोनेंट के अंदर प्रॉप्स और स्टेट यूज हुए हुए हैं तो इन दोनों को मैं एक्सेस कर सकता हूं इस useEffect के फंक्शन के अंदर, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि useEffect के फंक्शन के अंदर हमें प्रॉप्स और स्टेट की नीड होती है। ठीक है, तो ये पॉइंट आपने बहुत अच्छे से याद रखना है क्योंकि ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ज्यादा यूज होता है react ऐप के अंदर। फिर देखो next point, useEffect runs after first render and also after every render update. भाई देखो ये पॉइंट भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। किस तरह से देखो यहाँ पे क्या कह रहा है, useEffect runs after first render, मतलब useEffect वाला ये जो फंक्शन है ये जब आपका कंपोनेंट फर्स्ट टाइम रेंडर होता है ना तब भी एग्जीक्यूट होता है, और आपका कंपोनेंट जितनी दफा अपडेट होगा, जितनी दफा रेंडर होगा तो ये फंक्शन भी एग्जीक्यूट होगा। मतलब useEffect function first render पे भी एग्जीक्यूट होगा और जितनी दफा आप अपने कंपोनेंट को अपडेट करते जाओगे तो हर अपडेट पे ये वाला फंक्शन कॉल होगा। देखो यही वजह है कि ये वाला फंक्शन कंपोनेंट did mount वाला काम भी कर रहा है और कंपोनेंट did update वाला काम भी कर रहा है। तो मतलब react लाइफ साइकिल के अंदर, react लाइफ साइकिल मेथड्स के अंदर जो हमने क्लास कंपोनेंट में पढ़े थे वहां पे हमें ज्यादा मेथड्स कॉल करने पड़ते थे, लेकिन हमें यहाँ पे फंक्शन कंपोनेंट में सिर्फ इस मेथड को यूज करना पड़ेगा। ठीक है, फिर आगे आ जाओ। अब यहाँ पे देखो क्या कह रहा है, useEffect accepts two arguments. मतलब ये जो हुक फंक्शन है useEffect, ये कितने आर्ग्यूमेंट लेता है, कितने पैरामीटर लेता है, दो। लेकिन यहाँ पे क्या कह रहा है कि जो सेकंड आर्ग्यूमेंट होता है ना, जो इस फंक्शन का सेकंड पैरामीटर है वो ऑप्शनल है। मतलब फर्स्ट वाला रिक्वायर्ड है, नेसेसरी है, लेकिन सेकंड आर्ग्यूमेंट ऑप्शनल है। मतलब अगर आप उसको यूज ना करो तब भी useEffect का काम होगा। फिर यहाँ पे देखो सेकंड पॉइंट, देखो अब ये सिंटैक्स बता रहा है। पहले आपने useEffect लिखना है और useEffect के पहले आर्ग्यूमेंट में एक फंक्शन आता है। मतलब देखो इसको जरा गौर से समझना, useEffect खुद एक हुक फंक्शन है और इसके पहले पैरामीटर में भी आप एक फंक्शन पास करते हो। इसका मतलब useEffect फंक्शन के अंदर आप जो भी फंक्शन लिखोगे वो कब कब चलेगा, जब भी आपका कंपोनेंट फर्स्ट टाइम रेंडर होगा और जब जब आपका कंपोनेंट अपडेट होगा तो ये वाला फंक्शन एग्जीक्यूट होगा। और दूसरे आर्ग्यूमेंट में क्या होता है, डिपेंडेंसी। डिपेंडेंसी को मैं आगे जाके बताऊंगा, लेकिन अभी आप बस इतना समझो कि useEffect के अंदर दो पैरामीटर्स हम स्पेसिफाई कर सकते हैं, जिसमें से ये जो सेकंड पैरामीटर है, आर्ग्यूमेंट है डिपेंडेंसी वाला, ये क्या होता है, ऑप्शनल होता है। और जो फर्स्ट वाला होता है फंक्शन वाला, ये लाजमी होता है, रिक्वायर्ड होता है। मतलब अगर आप ये पहला पैरामीटर पास नहीं करोगे तो ये आपका फंक्शन वर्क नहीं करेगा और किसी काम का भी नहीं होगा। क्योंकि देखो ये जो सेकंड वाला आर्ग्यूमेंट है ना, ये फर्स्ट वाले आर्ग्यूमेंट पे डिपेंडेंट है। मतलब आप ये वाला सेकंड आर्ग्यूमेंट तभी यूज करोगे जब आपने फर्स्ट पैरामीटर या फर्स्ट आर्ग्यूमेंट को यूज किया हुआ होगा। फिर आगे आ जाओ, The function inside useEffect will run after every render is committed. देखो वही बात कर रहा है, ये जो फंक्शन हम पास करेंगे ना अपने useEffect में, ये हर दफा चलेगा जब आपका कंपोनेंट अपडेट होगा या रेंडर होगा। फिर देखो next point, second argument of useEffect is the array of values which depends on effects. मतलब देखो सेकंड आर्ग्यूमेंट ये जो है ना डिपेंडेंसी, इसका क्या मकसद है, देखो ये कह रहा है कि सेकंड आर्ग्यूमेंट के अंदर हम एरे ऑफ वैल्यूज पास करते हैं और वो जो एरे ऑफ वैल्यूज होते हैं ना वो हमारे साइड इफेक्ट के ऊपर डिपेंड होते हैं। ठीक है भाई, देखो अब ये जब तक मैं इसका प्रैक्टिकल करके नहीं दिखाऊंगा आपको समझ नहीं आएगा। ठीक है, तो इस पॉइंट को हम होल्ड पे रखते हैं, जब मैं इसका प्रैक्टिकल करवाऊंगा तब आपको दोबारा समझाऊंगा। फिर यहाँ पे देखो इंपॉर्टेंट नोट, देखो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट नोट, और वो क्या है, you can call useEffect hook as many times as you need. मतलब देखो ये जो useEffect फंक्शन है ना, ये जरूरी नहीं है कि आप अपने फंक्शन कंपोनेंट में ये useEffect वाला फंक्शन एक ही दफा यूज करो, नहीं। देखो फंक्शन की यही खास बात है ना कि आप उसको रीयूज कर सकते हो। तो ये जो useEffect वाला हुक फंक्शन है आप इसको जितनी चाहे दफा यूज कर सकते हो अपने फंक्शनल कंपोनेंट के अंदर। ठीक है, तो भाई देखो ये तो हो गया इसका थ्योरी पार्ट। अब आते हैं इसके प्रैक्टिकल के ऊपर। तो मैं आ जाता हूँ अपने विजुअल स्टूडियो कोड में। ठीक है, तो देखो मैं अपने विजुअल स्टूडियो कोड में आ गया हूँ और यहाँ पे देखो, यहाँ पे ना मैंने एक क्लास कंपोनेंट बनाया हुआ है। ठीक है, मैंने पहले से एक क्लास कंपोनेंट बनाया हुआ है और इस क्लास कंपोनेंट के अंदर मैंने यहाँ पे देखो वो जो काउंटर वाला काम था ना, मैंने यहाँ पे वो करवाया हुआ है। और यहाँ पे देखो मैंने कंपोनेंट डिड माउंट और कंपोनेंट डिड अपडेट को भी यूज किया हुआ है। मतलब पहले आप इस क्लास का जो कोड है उसको समझ लो, फिर जब मैं इसको फंक्शन कंपोनेंट के अंदर लेके जाऊंगा ना useEffect को यूज करके, तब आपको और अच्छे से समझ में आएगा। तो यहाँ पे देखो मैं यहाँ पे अपने क्लास कंपोनेंट में क्या काम कर रहा हूँ, देखो मैंने क्लास कंपोनेंट बनाया जिसका मैंने नाम क्या रखा क्लास इफेक्ट्स, और इसके अंदर देखो मैंने एक कंस्ट्रक्टर बनाया और देखो कंस्ट्रक्टर के अंदर मैंने एक स्टेट बनाई है और स्टेट के अंदर मैंने यहाँ पे एक प्रॉपर्टी बनाई है काउंट, उसके अंदर मैंने वैल्यू क्या इनिशियलाइज कर दी जीरो। और ये देखो ये जो काउंट वाली स्टेट है इसको यहाँ नीचे आ जाओ, यहाँ देखो मैंने क्या किया हुआ है अपने रेंडर मेथड के अंदर, यहाँ पे देखो इस काउंट को मैंने यहाँ पे एच वन के अंदर डिस्प्ले करवाया हुआ है। मतलब जब मेरा प्रोग्राम फर्स्ट टाइम चलेगा यहाँ पे मुझे क्या रिजल्ट मिलेगा, जीरो। और फिर देखो मैंने नीचे एक बटन बनाया हुआ है, नजर आ रहा है आपको, एक बटन बनाया हुआ है और बटन के अंदर टेक्स्ट क्या लिखा है, अपडेट। तो अब यहाँ पे देखो जैसे ही मैं इस बटन के ऊपर क्लिक करूंगा तो देखो ऑन क्लिक पे मैंने एक इवेंट पास किया हुआ है, इवेंट हैंडलर पास किया हुआ है जिसका क्या नाम है, अपडेट काउंट। मतलब देखो जैसे ही मैं इस बटन के ऊपर अपडेट करूंगा तो ये जो हमारा काउंट है ना जिसमें फर्स्ट टाइम जीरो नजर आएगा वो इंक्रीमेंट होगा। किस तरह से इंक्रीमेंट होगा, देखो जब मैं बटन पे क्लिक करूंगा तो ये फंक्शन चलेगा। तो यहाँ पे देखो ये मैंने फंक्शन बनाया हुआ है, आपको नजर आ रहा है। और देखो ये फंक्शन क्या कर रहा है, हमारी स्टेट को अपडेट कर रहा है सेट स्टेट फंक्शन के थ्रू। और किस तरह से अपडेट कर रहा है ये देखो, जो काउंट प्रॉपर्टी थी ना जिसमें मैंने फर्स्ट टाइम जीरो इनिशियलाइज किया था, तो देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, इस काउंट के अंदर मैं वन प्लस कर रहा हूं। मतलब जब जब मैं अपने इस बटन के ऊपर क्लिक करूंगा तो हमारे काउंट के अंदर क्या होगा, एक इंक्रीमेंट होगा। और यहाँ पे देखो मैंने दो मेथड्स बनाए हुए हैं, एक कंपोनेंट did mount और एक कंपोनेंट did update. तो मैंने आपको बताया था ना, जब हमारा कंपोनेंट फर्स्ट टाइम डॉम में क्रिएट किया जाता है तो हमारे पास ये वाला मेथड चलता है, कौन सा, कंपोनेंट did mount. तो देखो जब कंपोनेंट did mount चलेगा ना तो हमें कंसोल लॉग में मैसेज क्या प्रिंट हो जाएगा, कंपोनेंट did mount calls. और उसके बाद जब मैं बटन पे क्लिक करूंगा और अपनी स्टेट को अपडेट करूंगा तो कौन सा मेथड चलेगा, कंपोनेंट did update. तो जब ये वाला मेथड चलेगा तो हमें मैसेज क्या प्रिंट हो जाएगा, ये कंपोनेंट did update calls, ठीक है। मतलब यहाँ पे देखो जब हमारा कंपोनेंट माउंट होगा तो एक अलग मेथड है और जब कंपोनेंट अपडेट होगा तो अलग मेथड है। तो भाई देखो अब इस वाले कंपोनेंट को यहाँ पे देखो मैंने अपने ऐप में कॉल किया हुआ है, ऐप डॉट जे एस में, और ऐप डॉट जे एस कहाँ पे कॉल हो रही है, यहाँ पे देखो हमारे इंडेक्स डॉट जे एस में। और इंडेक्स डॉट जे एस क्या होती है, हमारी react ऐप का एंट्री पॉइंट होती है। तो भाई देखो अब अगर इसका रिजल्ट मैं आपको दिखाऊं अपने ब्राउजर पे, यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैंने पहले से इस एप्लीकेशन को स्टार्ट किया हुआ है। तो देखो सबसे पहले आपको क्या नजर आ रहा है, जीरो, और नीचे बटन क्या है, अपडेट। तो भाई देखो अभी अगर मैं अपना कंसोल ओपन करके दिखाऊं, राइट क्लिक करते हैं, इंस्पेक्ट पे जाते हैं और यहाँ पे देखो कंसोल आपको नजर आ रहा है, मैं कंसोल पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देखो अभी कौन सा मेथड चल रहा है, कंपोनेंट did mount. क्योंकि आपको पता है जब हमारा कंपोनेंट फर्स्ट टाइम रेंडर होता है तो कौन सा मेथड चलता है, कंपोनेंट did mount वाला मेथड चलता है। तो देखो ये मेथड चल रहा है और इसके अंदर हमें यहाँ पे देखो मैसेज क्या मिल रहा है, मैसेज हमें मिल रहा है ये वाला कंपोनेंट did mount calls, ठीक है। फिर यहाँ पे देखो अब मैं अपडेट करता हूँ, ठीक है। देखो जैसे मैं अपडेट बटन के ऊपर क्लिक करता हूं तो देखो यहाँ पे जीरो से वैल्यू क्या हो गई, वन, और नीचे देखो कंपोनेंट did update calls, क्योंकि मैंने अब अपनी स्टेट को अपडेट किया ना, तो स्टेट जब अपडेट होती है तो कौन सा मेथड चलता है, कंपोनेंट did update. और अब देखो अगर मैं इसको दोबारा अपडेट करता हूं तो देखो दोबारा मैंने अपडेट के बटन पे क्लिक किया तो यहाँ पे वैल्यू क्या हो गई, टू, और नीचे देखो यहाँ पे कंपोनेंट did update से पहले यहाँ पे देखो एक बलून में क्या लिखा हुआ है, टू। मतलब देखो मैं जितनी दफा इसको क्लिक करता जाऊंगा उतनी दफा ये वाला जो मेथड है कंपोनेंट did update ये कॉल होता जाएगा, ठीक है। लेकिन अब मैं यही वाला काम करता हूं फंक्शन कंपोनेंट के अंदर useEffect hook को use करके, ठीक है। तो देखो मैं यहाँ पे आता हूं अपने विजुअल स्टूडियो में और यहाँ पे मैं सबसे पहले एक कंपोनेंट बना लेता हूँ, ठीक है। और देखो एसआरसी के ऊपर हम राइट क्लिक करते हैं, न्यू फाइल लेते हैं और इसका नाम मैं यहाँ पे रख देता हूँ फंक्शन इफेक्ट, ठीक है। क्या नाम रख रहा हूं मैं यहाँ पे इसका, फंक्शन इफेक्ट डॉट जे एस, ठीक है। यहाँ पे आके मैं एंटर करता हूँ, ठीक है। देखो ये फाइल आ गई हमारे पास। तो सबसे पहले मुझे यहाँ पे फंक्शन कंपोनेंट बनाना है, तो यहाँ पे मैं शॉर्टकट लिखता हूँ R F C E, R F C E लिख के एंटर करते हैं। तो ये देखो हमारे पास ये आ गया। तो भाई देखो अब फंक्शन कंपोनेंट में मुझे क्या use करना है, useEffect वाला हुक फंक्शन। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे क्या करूंगा, उसको इंपोर्ट करूंगा, क्योंकि अभी देखो यहाँ पे सिर्फ react इंपोर्ट हो रहा है। तो भाई देखो इंपोर्ट करने का एक शॉर्टकट है। यहाँ पे देखो ये जो मेरा फंक्शन कंपोनेंट है इसकी बॉडी यहाँ पे स्टार्ट हो रही है रिटर्न से पहले, यहाँ पे देखो मैं यहाँ पे लिखता हूँ useEffect, ठीक है। देखो आपको लिस्ट में पहला पहला नजर आ रहा है useEffect, आप इसके ऊपर एंटर करो। देखो जैसे ही आप एंटर करोगे तो ये देखो इसका इंपोर्ट ऑटोमेटिकली यहाँ पे उसने हमें ऐड करके दे दिया, मतलब ये लाइन हमें खुद से लिखने की जरूरत नहीं पड़ी, ठीक है। तो देखो ये useEffect वाला हमारे पास क्या आ गया, फंक्शन आ गया। और भाई देखो इसके साथ साथ मुझे अपना यूज स्टेट हुक भी यूज करना है, क्योंकि मुझे यहाँ पे स्टेट वाला काम भी करना है। तो देखो सबसे पहले मैं यहाँ पे आता हूँ, मैं यहाँ पे यूज करता हूँ यूज स्टेट, ठीक है। तो देखो जैसे यूज स्टेट को यहाँ पे आके आप इस लिस्ट से सिलेक्ट करके एंटर करोगे तो ये देखो इसका इंपोर्ट भी यहाँ पे आ गया, नजर आ रहा है। लेकिन भाई अभी एक चीज नोटिस करो, इन दोनों का इंपोर्ट अलग-अलग आ रहा है। तो मैं क्या करता हूं, देखो ये जो useEffect वाला इंपोर्ट था ना, इसमें से useEffect को कॉपी करता हूं और ये जो सेकंड लाइन है इसके अंदर यूज स्टेट के बाद मैं यहाँ पे कॉमा लगाता हूं और इसके अंदर मैं ये पेस्ट कर देता हूं useEffect, और अब मैं ये वाली लाइन हटा देता हूं, ठीक है, जो थर्ड लाइन है इसको हटा दो। मतलब अब एक ही लाइन के अंदर देखो मैं यूज स्टेट और useEffect को नेम्ड इंपोर्ट कर रहा हूं, तो इस तरह से भी आप कर सकते हो। तो अब देखो यूज स्टेट को मैं यूज करता हूं और इसके अंदर मैं काउंटर वैल्यू इनिशियलाइज करता हूं जीरो, ठीक है। और आपको पता है कि मुझे इसको डीस्ट्रक्चर करना पड़ेगा, तो उसके लिए यहाँ पे देखो मैं यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर दो वेरिएबल्स बनाता हूँ। यहाँ पे वेरिएबल का नाम रखता हूँ काउंट और दूसरे वेरिएबल का नाम मैं यहाँ पे रखता हूँ सेट काउंट। मतलब देखो ये जो जीरो वैल्यू है ये कहाँ पे चली जाएगी, काउंट वेरिएबल में, और जब मैं अपने काउंट वेरिएबल को अपडेट करूंगा तो वो अपडेट मैं कौन से मेथड के थ्रू करूंगा, सेट काउंट। ये तो हम प्रीवियस लेक्चर्स में देख कर आए हैं। तो देखो अभी मैं क्या करता हूँ, ये जो काउंट है इसको मैं यहाँ पे प्रिंट करवाता हूँ। देखो रिटर्न के अंदर मैं एच वन का टैग यूज करता हूँ और इसके अंदर मैं यहाँ पे क्या प्रिंट करवा लेता हूँ, ये काउंट, ठीक है। तो देखो अभी ये वाला जो हमारे पास useEffect है इसको मैं यहाँ से कट करता हूँ, ठीक है, और यहाँ तक आपको रिजल्ट मैं डिस्प्ले करवाता हूँ, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ पे आके सेव करता हूँ और अब इस कंपोनेंट को फंक्शन इफेक्ट इसको मैं कॉल करता हूँ यहाँ पे। तो ये जो क्लास इफेक्ट है ना इसको मैं यहाँ से कमेंट कर लेता हूँ और मैं यहाँ पे आता हूँ, मैं यहाँ पे कॉल करता हूँ फंक्शन इफेक्ट, ठीक है। देखो ये फंक्शन कंपोनेंट थर्ड पे आपको नजर आ रहा है यहाँ पे, तो इसको सिलेक्ट करके एंटर करता हूँ। तो जैसे ही एंटर करोगे यहाँ पे देखो इसका इंपोर्ट आपके पास ऐड हो जाएगा। तो अब इसको सेव करते हैं और अब इसका रिजल्ट अगर मैं आपको दिखाऊं यहाँ तक ब्राउजर पे आओ तो यहाँ पे देखो क्या नजर आ रहा है, जीरो। मैं इसको रिफ्रेश कर लेता हूँ अपने कंसोल को, ठीक है। तो देखो यहाँ पे अभी कुछ भी नहीं है और रिजल्ट आपको क्या नजर आ रहा है, जीरो। तो अब यहाँ पर आओ, ठीक है। देखो अब मैं यहाँ पे क्या कहता हूँ, अपने फंक्शन इफेक्ट में चलते हैं। अब देखो ये जो एच वन है इसके नीचे यहाँ पे मैं एक बटन बनाता हूँ, ठीक है, बटन बनाते हैं और इस बटन के अंदर मैं यहाँ पे टेक्स्ट लिख देता हूँ अपडेट स्टेट और इसके अंदर मैं ऑन क्लिक यहाँ पे पास करता हूँ, ठीक है, ऑन क्लिक फंक्शन पास करता हूँ और इसके अंदर देखो यहाँ पे मैं एक एरो फंक्शन बनाता हूँ, ठीक है। ये मैंने एरो फंक्शन बनाया, उसका ये एम्प्टी पैरेंथेसिस, फिर ये एरो आ गया और फिर अब मैं यहाँ पे यूज करता हूँ ये सेट काउंट वाला मेथड। ये सेट काउंट वाला मेथड कहाँ से आ रहा है, यहाँ से आ रहा है और ये क्या करेगा, हमारे काउंट को अपडेट करेगा। तो देखो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इसके अंदर सेट काउंट के पेरेंथेसिस ओपन करता हूँ और यहाँ पे मैं काउंट प्लस वन कर देता हूँ। मतलब देखो समझना यहाँ पे हो क्या रहा है, यहाँ पे जैसे ही मैं इस बटन के ऊपर क्लिक करूंगा तो ये सेट काउंट चलेगा और सेट काउंट क्या करेगा, हमारे काउंट के अंदर वन प्लस करता रहेगा और जब काउंट में वन प्लस होता रहेगा तो यहाँ एच वन में हमें अपडेटेड वैल्यू मिलती रहेगी। तो देखो मैं इसको सेव करता हूँ, इसका रिजल्ट आपको दिखाता हूँ ब्राउजर पे, ठीक है। तो यहाँ पे देखो अभी जीरो नजर आ रहा है और नीचे क्या बटन है, अपडेट स्टेट। देखो मैं जैसे इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो ये देखो वन हो गया, दोबारा क्लिक करो टू हो गया, थ्री हो गया, ठीक है। लेकिन अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, अब मैं इसके अंदर useEffect वाला फंक्शन यूज करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखो useEffect ये मैंने यूज किया था, यहाँ पे इसको मैं दोबारा ले आता हूँ। और मैंने क्या बताया था, इसके पहले पैरामीटर में आप क्या पास करोगे, एक फंक्शन, और वो जो फंक्शन मैं पास करूंगा वो एरो फंक्शन होगा, ठीक है। तो ये देखो ये एरो फंक्शन और ये आ गई इसकी बॉडी। तो यहाँ पे देखो अब इसके अंदर मैं एक सिंपल सा मैसेज पास करता हूँ, ठीक है, console dot log, console dot log लिखो और यहाँ पे आके इसके अंदर मैं यहाँ पे क्या देता हूँ, हेलो I am effect, ठीक है। क्या लिख दिया मैंने, हेलो I am effect, ठीक है। मतलब अब जब जब useEffect वाला फंक्शन चलेगा इसके अंदर ये जो मैंने एरो फंक्शन पास किया है ये कॉल होगा। और मैंने आपको क्या बताया, useEffect कब कब चलेगा, जब हमारा कंपोनेंट फर्स्ट टाइम ब्राउजर पे रेंडर होगा तब भी ये चलेगा, और जब जब हमारा कंपोनेंट अपडेट होगा तो हर अपडेट के ऊपर ये वाला फंक्शन चलेगा। तो देखो मैं इसको सेव करता हूँ और अब अपने ब्राउजर पे चलते हैं। तो यहाँ पे देखो रिजल्ट आपको नजर आ रहा है, जीरो नजर आ रहा है और यहाँ पे अपडेट स्टेट का बटन है। लेकिन नीचे देखो कंसोल में फर्स्ट टाइम हमारा ये कंपोनेंट रेंडर हुआ ना, तो देखो तब भी हमारा useEffect फंक्शन चल रहा है और देखो उसके अंदर मैसेज क्या शो हो रहा है, हेलो I am effect. और अब मैं अपने इस स्टेट को अपडेट करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखो मैं जैसे ही अपडेट स्टेट पे क्लिक करूंगा तो ये देखो ये फंक्शन दोबारा एग्जीक्यूट हुआ, दोबारा एग्जीक्यूट हुआ तो देखो मैसेज क्या शो हो रहा है, हेलो I am effect. और देखो अगर मैं इसको दोबारा अपडेट करूं तो देखो ये टू हो गया और नीचे देखो यहाँ पे देखो लेफ्ट साइड में एक बलून आ गया, उसके अंदर क्या लिखा हुआ है टू। और जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करता जाऊंगा ये देखो इंक्रीमेंट हो रहा है और नीचे देखो जितनी दफा मैंने उसको अपडेट किया है देखो उतनी दफा बलून में हमारे पास एक इंटीजर वैल्यू आ रही है और वो क्या है सेवन। तो मतलब आप यहाँ पे अब एक चीज नोटिस करो, जब हमारा कंपोनेंट माउंट होता है तब भी ये वाला useEffect फंक्शन चलता है और जब हमारा कंपोनेंट अपडेट होता है तब भी चलता है। और मैंने आपको एक और चीज बताई थी कि जब आपका कंपोनेंट अनमाउंट होगा तब भी ये वाला फंक्शन चलेगा। तो मतलब ये useEffect वाला फंक्शन आप समझ लो कि तीन फंक्शंस वाला काम अकेला कर रहा है। और यहाँ पे देखो, देखो ये जो मैं अपने काउंट को यहाँ पे इंक्रीमेंट कर रहा हूँ ना, इसको ना मैं यहाँ पे भी गेट कर लेता हूँ, ठीक है। देखो मैं यहाँ पे ये डॉट डॉट हटाता हूँ, is equal लगाता हूँ और यहाँ पे मैं ये काउंट का वेरिएबल क्या कर लेता हूँ, कॉन्कैटिनेट कर लेता हूँ। तो मुझे यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग के अंदर जो काउंट की वैल्यू है वो भी नजर आएगी। तो इसको सेव करते हैं, ब्राउजर पे आते हैं। सबसे पहले मैं अपना ये जो कंसोल है इसको रिफ्रेश कर लेता हूँ, ठीक है। देखो अभी देखो फर्स्ट टाइम चल रहा है हेलो I am effect और नीचे क्या शो हो रहा है जीरो। तो देखो अब अगर मैं अपने बटन के ऊपर क्लिक करूं तो ये देखो क्या हो गया वन, और नीचे देखो क्या मैसेज है, hello I am effect is equal to one. फिर देखो इसी तरह दोबारा क्लिक करता जाऊंगा तो देखो जैसे जैसे क्लिक करते जाओगे देखो वैसे वैसे ही कंसोल डॉट लॉग वाला मैसेज प्रिंट होगा और देखो उसके साथ वो जो काउंट है वो इंक्रीमेंट होता जा रहा है। तो ये कॉन्सेप्ट आपने याद रखना है। लेकिन भाई देखो इस फंक्शन के बारे में एक बात मैं आपको बताता जाऊं, देखो अभी ये वाला जो फंक्शन है ये फर्स्ट टाइम जब कंपोनेंट रेंडर होता है तब भी चल रहा है, और जैसे ही मैं बार बार अपडेट कर रहा हूं तब ये बार बार एग्जीक्यूट हो रहा है। भाई देखो इसको ना हम कंडीशनली, मतलब हम इस useEffect वाले फंक्शन को कंडीशनली भी एग्जीक्यूट करवा सकते हैं। मतलब मैं चाह रहा हूं कि भाई ये वाला फंक्शन इस इस कंडीशन के अकॉर्डिंग एग्जीक्यूट हो, मतलब अगर ये कंडीशन ट्रू हो जाती है तो तब ये एग्जीक्यूट हो, या फॉर एग्जाम्पल ये तीन या चार दफा एग्जीक्यूट हो, या फॉर एग्जाम्पल जब इसको स्टेट और प्रॉप्स रिसीव हो ये तब एग्जीक्यूट हो। इस तरह की बहुत सारी कंडीशंस हो सकती हैं, क्योंकि देखो जब ये useEffect वाला फंक्शन जब ये बार बार एग्जीक्यूट होगा ना हर अपडेट पे, तो ये हमारी react ऐप की परफॉर्मेंस के लिए अच्छा नहीं है। इसलिए हम useEffect वाले फंक्शन को कंडीशनली यूज करेंगे। कंडीशनली मतलब कौन कौन सी कंडीशन में ये वाला useEffect फंक्शन चलना चाहिए, मतलब कौन कौन से सिनेरियो में ये वाला फंक्शन चलना चाहिए, उसको भी हम स्पेसिफाई कर सकते हैं। लेकिन इसको हम देखेंगे अपने आने वाले लेक्चर्स के अंदर। तो यहाँ तक आप सिर्फ यही कॉन्सेप्ट समझ लो कि जो useEffect वाला फंक्शन है ये फर्स्ट रेंडर पे चलता है और एवरी अपडेट पे ये एग्जीक्यूट होता है। और एक चीज आप नोटिस करो कि ये वाला जो मैंने काम किया है, देखो इसमें मैंने जस्ट कितना सा कोड लिखा है, जस्ट थोड़ा सा कोड लिखा है, लेकिन अगर क्लास इफेक्ट में आ जाओ, यही वाला काम देखो मैंने कितने सारे कोड में लिखा है। और यही वाला काम जब मुझे क्लास कंपोनेंट में करना पड़ रहा था तो मुझे अलग-अलग यहाँ पे मेथड्स बनाने पड़ रहे थे, लेकिन फंक्शन इफेक्ट के अंदर, फंक्शन कंपोनेंट के अंदर useEffect को यूज करके देखो मेरा कोड कितना ज्यादा शॉर्ट हो गया। तो इसलिए फंक्शन और hooks का कॉन्सेप्ट फ्यूचर में बहुत ज्यादा यूज किया जाएगा। तो ये था आज का हमारा लेक्चर useEffect hook। अगर कोई भी कंफ्यूजन अभी भी बाकी है तो कमेंट में मुझसे ज़रूर पूछ लेना। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है और ये लेक्चर समझ में आया है तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे अपनी दुआओं में याद रखिए। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।